Namasakar Dosto, आज हम देख रहे हैं part 19 of web development series, जो कि पूरी hindi में है और कोई भी इससे web development बड़ी आसानी से सीख सकता है। पार्ट 18 में हमने समझा था table टैग के बारे में। कोई भी फॉर एग्जांपल डेटा हमें दिखाना है स्ट्रक्चर्ड वे में हमारे वेब पेज पे, तो हम यूजिंग table टैग बहुत ही आसानी से स्ट्रक्चर्ड डेटा दिखा सकते हैं। जैसे कि कोई स्टूडेंट का हमने एग्जांपल लिया था पिछली वीडियो में, वो स्टूडेंट मल्टीपल स्टूडेंट का डेटा, जैसे कि स्टूडेंट का नाम, ID, email ID, mobile number या फिर एड्रेस, ऐसा बहुत सारा डेटा हम स्टूडेंट मल्टीपल स्टूडेंट्स का स्ट्रक्चर्ड वे में दिखा सकते हैं। तो ये हमने कोड लिख लिया था पिछली वीडियो में, आपको उसका लिंक नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन सेक्शन में। तो आज हम समझने वाले container tags के बारे में। कंटेनर, तो इस वर्ड को पहले समझो। कंटेनर, जैसे हमारे आप, आपके किचन में बहुत सारे कंटेनर है। कंटेनर मतलब क्या, एक काइंड ऑफ डब्बा बोल सकते हैं जो कि कुछ चीज़ों को कंटेन करने का काम करेगा, स्टोर करने का काम करेगा। उस कंटेनर का विदाउट एनी मटेरियल कोई existence नहीं ऐसे बोल सकते हैं हम। उसका काम ही है दूसरों को हेल्प करना, दूसरों को स्टोर करके रखना। ओके, तो हमारे पास भी कुछ ऐसे container tags होते हैं, जैसे कि बहुत ही पॉपुलर है एक div tag, D I V, ठीक है। div है, span है। जैसे कि हमने पास में समझा था लिस्ट के बारे में, वेरी लास्ट वीडियो में समझा table टैग के बारे में। तो table भी एक container tags है जो कि कंटेन करता है कुछ डेटा को। हमने समझा था लिस्ट और ऑर्डर लिस्ट और अनऑर्डर लिस्ट के बारे में, तो ये भी container tags है जो कि कंटेन करेगा एल आई टैग को, लिस्ट टैग को। तो कंटेनर एक्चुअल कुछ डेटा कंटेन करने का काम करेगा, ठीक है। तो नई फाइल बनाते हैं हम, इसको बोलेंगे container tag dot H T M L. Boilerplate code लिख लेंगे HTML, ठीक है, कंट्रोल बी, और इसको पेज को हमारे नाम देंगे container tags. तो ऐसा बोल सकते हैं हम, without any other elements container tag का खुद का कोई existence नहीं है। जैसे कि हम हमने बात करी थी div टैग की, तो div एक container tags है जो कि कुछ चीज़ों को कंटेन करने का काम करेगा। जैसे कि हमें फॉर एग्जांपल इसका हमें यूज़ कब आएगा, जब हम css सीखेंगे ना, तो चीज़ों को डिवाइड करने के लिए, जैसे कि एक वेब पेज हम डिज़ाइन कर रहे हैं, तो मान लो हमें टॉप पे हमारा मतलब हेडर दिखाना है, मिडल में मेन कंटेंट और नीचे हमारा फुटर दिखाना है। तो एक बहुत ही मतलब सिंपल एग्जांपल हुआ, बट इस पेज को हमें तीन पार्ट में डिवाइड करना है, तो हम यूज़ कर सकते हैं div टैग को, ठीक है। बड़ी आसानी से हम पेज पेज को डिवाइड करके उसको स्टाइल करने के लिए यूज़ कर सकते हैं div टैग को। तो div एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टैग मतलब है। तो फॉर एग्जांपल अभी एक div टैग लिया हमने, इसको इसके अंदर हम पुट करेंगे एक पैराग्राफ और इसमें कुछ कंटेंट पुट करते हैं। तो डमी कंटेंट पुट अप करने के लिए आपको मैंने बताया था लॉरेम को यूज़ कर सकते हैं हम, लॉरेम ट्वेंटी, तो ट्वेंटी वर्ड्स इधर आ जाएंगे। ऑल्ट और जेड प्रेस करके आप टेक्स्ट को रैप अप कर सकते हो, ठीक है। तो इसको हम ब्राउज़र में ओपन कर लेते हैं। अभी पाथ पेस्ट किया और एंटर किया तो आप देख रहे हो div टैग को हमने यूज़ किया, बस उसका कोई इधर existence नहीं है, ठीक है, सिर्फ हमें दिख रहा है पैराग्राफ। तो div टैग बैकग्राउंड में कैसे यूज़ होता है उसको समझने के लिए हम अभी इंट्रोड्यूस करेंगे डेवलप क्रोम डेवलपर टूल्स को। तो डेवलपर टूल्स मतलब क्रोम हमें बहुत सारे डेवलपर टूल्स प्रोवाइड करता है, जो जो भी हमने फॉर एग्जांपल web development हम कर रहे हैं तो उसको डिबग करने के लिए या फिर सोर्स कोड देखने के लिए और भी बहुत सारी चीज़ें, मतलब जब हम आगे सीखेंगे मल्टीपल चीज़ें तो आपको और क्लैरिटी आएगी उस पर, ठीक है। तो क्रोम डेवलपर टूल्स ओपन करने के लिए आपको प्रेस करना है कंट्रोल शिफ्ट और आई, ठीक है, तो क्रोम डेवलपर टूल्स ओपन हो जाएंगे। और इधर हमें डिफरेंट लेआउट्स मिल जाते हैं इधर। तो तीन डॉट्स आप देख रहे हो गियर गियर आइकॉन के और राइट साइड में, तो इसको आप प्रेस करोगे तो मतलब बहुत सारे हमें व्यूज इधर मिल जाते हैं। तो इसको सिलेक्ट करेंगे तो सेपरेट विंडो हमें देखने को मिल जाती है। तो व्हाट्स न्यू को हम क्लोज कर लेते हैं थोड़ा सा जगह बनाने के लिए, ठीक है। इसको थोड़ा सा नीचे लेंगे और आप इधर देख सकते हो अभी जो भी कोड हमने लिखा वो हम आ, मतलब उसको हर एक लाइन का क्या मतलब है हमारे वेब पेज पे उसको हम थोड़ा सा ग्राफिकल व्यू में देख सकते हैं। जैसे कि जैसे माउस की मूवमेंट थोड़ी सी बदल रही है तो आप देख रहे हो नीचे थोड़ा सा जो मतलब कलर है, जैसे कि स्ट्रिप्स आ रही है ऊपर, ठीक है, तो वो भी थोड़ा सा चेंज हो रही है। तो इधर ड्रॉप डाउन काइंड ऑफ है एरो, तो उसको आप प्रेस करोगे तो आपको जो भी पैराग्राफ हमने पुट किया था वो इधर दिखेगा, ठीक है। तो जैसे ही आप अभी इसको फॉर एग्जांपल div को क्लिक करोगे, ठीक है, div के ऊपर आपका माउस लेके जाओगे या फिर, तो आपको जो भी पैराग्राफ है वो थोड़ा सा हाईलाइट देखने को मिलेगा, ठीक है। तो वो क्या बता रहा है मतलब कि ये div टैग है और div टैग के अंदर तुमने पैराग्राफ स्टोर कर लिया, ऐसा बोल सकते हैं। तो जब हम अब स्टाइलिंग की बात करेंगे आगे चल के, तो फॉर एग्जांपल ऐसा कुछ सिनेरियो हो सकता है कि एक कुछ कंटेंट हमने पुट कर लिया पेज के मतलब कुछ किसी पार्ट में, और सिर्फ हमें यही कंटेंट पे कुछ अलग कलर देना है या फिर कुछ अलग फॉन्ट देना है। तो अब हम क्या कर रहे हैं, मतलब div को यूज़ करके हमने उसको एक group kind of separate group बना दिया और इस div पे हम अब स्टाइलिंग अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी स्टाइलिंग इस ग्रुप मतलब div पे चली जाएंगी तो वो स्टाइलिंग रिफ्लेक्ट होगी जो भी इस div के अंदर है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। तो div इधर काम करेगा एज अ पेरेंट, ठीक है, और उसके अंदर जितने भी एलिमेंट्स होंगे उसको हम बोल सकते हैं div के चाइल्ड्स, ठीक है। और जो भी प्रॉपर्टीज हम div पे अप्लाई करेंगे, फॉर एग्जांपल कलर चेंज किया या फिर फॉन्ट चेंज किया, तो अंदर भी उसको मतलब जो div के चाइल्ड पे वो अप्लाई हो जाएगा।
तो अगला तो दूसरा टैग है span टैग। तो span टैग को यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, जैसे कि इस पर्टिकुलर टेक्स्ट है, जैसे कि ऑडियो टेक्स्ट है, इस पे कुछ हमें अलग प्रॉपर्टीज अप्लाई करनी है अदर देन दिस पैराग्राफ के में जो मतलब जो प्रॉपर्टीज अप्लाई हुई है। जैसे कि फॉर एग्जांपल इस पैराग्राफ का पूरा कलर जैसे कि रेड है और हमें हम चाहते हैं कि इस ऑडियो टेक्स्ट का कलर ही सिर्फ ब्लू हो जाए, तो हम यूजिंग span टैग ये कर सकते हैं। हम क्या करेंगे, यूजिंग span टैग ऑडियो को इस टेक्स्ट को इसमें रैप अप कर लेंगे, ठीक है। एक सिंपल एग्जांपल है। और अब हम इसको कुछ आईडी वगैरह देके, आईडी क्या होता है, क्लास होता क्या होता है, ये हम आगे चल के समझने वाले। तो यूजिंग span टैग हम क्या कर सकते हैं, इसको कुछ अलग आइडेंटिटी दे सकते हैं। जैसे कि इधर हम कुछ आईडी वगैरह दे सकते हैं, जैसे कि आईडी और जैसे कि यूनिक। तो अब हम जब स्टाइलिंग के बारे में सीखेंगे तो यूनिक आईडी को यूज़ करके हम सिर्फ स्टाइलिंग अप्लाई कर सकते हैं, कुछ कुछ स्टाइलिंग अप्लाई कर सकते हैं सिर्फ इस वर्ड पे। तो जब हम वेब डिज़ाइन कर रहे होते हैं तो ऐसे बहुत सारे सिनेरियो हो सकते हैं कि कुछ पर्टिकुलर चीज़ों को ही हमें स्टाइलिंग अप्लाई करनी है, ठीक है। तो यूजिंग span टैग को कर सकते हैं। तो div और span एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं web development में, ठीक है। तो इस वीडियो को इतने रखते हैं दोस्तों। इसको समझने में कुछ भी दिक्कत जा रही है आपको, अभी भी समझ में नहीं आ रहा है कि div और span का मतलब क्या है, तो थोड़ा सा इग्नोर कर सकते हो अभी आप इसको। css जब हम स्टार्ट करेंगे तो इसके बारे में आपको और क्लैरिटी आ जाएगी, ठीक है। अदर देन दिस दूसरा कोई टॉपिक आपके मन में उसको आप समझना चाहते हो तो उसके बारे में आप कमेंट कर सकते हैं, उसको भी हम बड़ी आसानी से समझ लेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।